हेलो गाइस, तो आज हम आप सभी लोगों के लिए physics के सभी महत्वपूर्ण फार्मूलाज लेकर आए और ये सभी फार्मूला आप सभी लोग याद कर लीजिएगा। हो सके तो इसे एक बार दो बार लिखकर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप आंकिक प्रश्न लगाएँ या फिर एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आता है बहुविकल्पी के रूप में तो इन सभी फार्मूला का यूज होता है और ये आप सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह हम लोग माँ सरस्वती का नमन करेंगे। तो सभी लोग एक बार सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में भी, अपने कॉपी पे भी जय माँ सरस्वती लिखिए, सभी लोग लिखिए, फिर स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। चलिए भाई स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सभी महत्वपूर्ण फार्मूलाज आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, दूसरा वाला चैप्टर जो स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता का डिस्कस करने वाले, इसके पहले हम लोग चैप्टर वन का डिस्कस कर चुके हैं। एक अलग अंदाज में आपको समझाने की कोशिश करेंगे ताकि सभी फार्मूला आपको याद हो जाए, रटा जाए, ताकि आपका अच्छा रिवीजन हो जाए। तो चलिए आगे की ओर चलते हैं। और हाँ, मैं आप सभी लोगों को बता दूँ, अगर आपने अभी तक बोर्ड एग्जाम की तैयारी शुरू नहीं किया, आप इधर उधर भटक रहे हैं या फिर कहीं ज्वाइन कर लिए हैं किसी का ऑनलाइन क्लासेज होगा तो उनका चीजें नहीं समझ में आ रहा है, तो मैं सभी से कहना चाहता हूं बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप सभी लोगों को अलग से, मैक्सिमम लोग क्या कर रहे हैं, यूट्यूब पे पढ़ा रहे हैं और वो क्लासेज आपको ऐप पे दे रहे हैं, वो सभी चीजें नहीं, आपको हम ऐप पे अलग से मेहनत करते हैं, आपके साथ अलग से समय देते हैं, हम और हमारी पूरी टीम समय देती है आपको। इसमें सभी subject physics, chemistry, math, bio, English, पूरी सब्जेक्ट की तैयारी इसमें कराई जा रही है। आप इसमें ज्वाइन करके अपनी तैयारी को और अच्छा कर सकते हैं। सेल्फ स्टडी प्लस ऑनलाइन दोनों को मेहनत, दोनों के संयोग से आप लोग 90 प्लस तक जा सकते हैं। इस बैच में अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आपको कोई भी ऑफलाइन कोचिंग जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, नहीं कोई बुक लेने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि इसमें आपको पूरी तरीके से डेली लाइव क्लासेस दी जा रही है और लाइव क्लासेस का लाइव डाउट क्लास भी दिया जा रहा है। अगर चीजें नहीं समझ में आती क्लास में तो लाइव डाउट क्लास में पूछ लो आप, एकदम आपके हाथ में सभी चीजें हैं। अब फिर भी नहीं समझ में आती टेलीकॉलिंग के जरिए पूछ लो, ये भी सिस्टम आप सभी लोगों के साथ में। ऑनलाइन टेस्ट सैटरडे के दिन होता है, स्टडी मटेरियल दिया जाता है आपको, इसमें आपको बुकलेट दिया जाता है चैप्टर वाइज, आपको अलग से बुक ना लेना पड़े, कोई अलग से बुक ना लेकर लेना पड़े, इसके लिए आपको बुकलेट दिया जाता है। Complete syllabus theory plus important question के साथ में इसमें दिया जा रहा है। मॉडल पेपर और गेस पेपर भी इसमें दिया जाएगा ताकि आपकी बेहतरीन तैयारी हो सके, ठीक है। कम ये Alpha Institute Pro App पर ये क्लासेस चल रही हैं, आप जाके डाउनलोड करके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में है या फिर ये नंबर है नौ सौ तीस पाँच सौ सतहत्तर तेरह पचहत्तर, इस नंबर पे Call करिए, आपको पूरी जानकारी दे दी जाएँगी, पूरी जानकारी आपको बता दी जाएगी। मेहनत करना है तो हमारे साथ जुड़कर तैयार मेहनत स्टार्ट कीजिए, हमारे बैच का हिस्सा बनिए और मेहनत की शुरुआत कीजिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास की। देखिए इस क्लास में सबसे पहला जो टॉपिक आता है चैप्टर नंबर टू में वैद्युत विभव आता है। परिभाषा पे न जाते हुए इससे संबंधित तीन फार्मूले जो कि आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। पहला फार्मूला क्या है, वैद्युत विभव V equal to W upon Q, जहां पे ये W क्या होता है, W आपका क्या होता है, किया गया कार्य होता है, किया गया कार्य होता है, है ना। और Q क्या होता है, Q आपका आवेश होता है।
आवेश होता है, क्यू आवेश होता है। और देखिए ये कोई बिंदु आवेश के कारण विद्युत विभव, अगर कोई कहीं कहीं क्वेश्चन में कहे किसी बिंदु आवेश के कारण, बिंदु आवेश के कारण वैद्युत विभव, वैद्युत विभव अगर कहीं पूछे क्वेश्चन में तो वहां पे आपके लिए फार्मूला बन जाता है, ध्यान देना सभी लोग, one upon four pi epsilon naught Q upon R, ये फार्मूला बनता है one upon four pi epsilon naught Q upon R, यह आपका फार्मूला बनता है। और ये जो फार्मूला है ना, ये जो फार्मूला है कब बनता है, जब कोई बिंदु आवेश, कहता है पांच कूलाम का आवेश है, इससे दस मीटर की दूरी में विद्युत विभव ज्ञात कीजिए, तब यह फार्मूला बनता है। क्या, one upon four pi epsilon naught Q upon R. मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, हम्बल रिक्वेस्ट है कि चीजों को याद रखने के लिए आपको लिखना पड़ेगा, आप अपने कॉपी पे लिखें या कमेंट बॉक्स में सब फार्मूला मेरे साथ साथ लिखते चलें, ताकि चीजें आपको एकदम क्लियर होना सके, मक्खन होता चले। चीजें को तैयार होना आवश्यक है, आप पढ़ाई कहां से भी करें, कैसे भी करें, ठीक है। तो देखो one upon four pi epsilon naught, जिसका वैल्यू आप लोग जानते हो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, जिसका वैल्यू जानते हो नाइन इंटू टेन के पावर नाइन होता है, और क्यू आपका क्या है यहाँ पे आवेश है, ठीक है, और आर क्या है, आर आपका दूरी है, आर क्या, आर क्या आपका दूरी है। इस तरह से ये तीनों चीजें आपको याद रखनी पड़ेगी। वैद्युत क्षेत्र तथा विद्युत विभव में संबंध, ये भी आप लोगों के लिए काफी जरूरी होता है। वैद्युत क्षेत्र is equal to V upon L होता है, वी यहाँ पे आपका विभव हो जाएगा ना, एल क्या हो जाएगा आपका दूरी हो जाएगा, है ना, दूरी हो जाएगा, और यल के साथ साथ में ई क्या हो जाएगा आपका वैद्युत क्षेत्र हो जाएगा। तो ये तीनों फार्मूले जिससे किससे रिलेटेड है, वैद्युत विभव से रिलेटेड है। याद कर लेना बाबू, पहला फार्मूला क्या है, V is equal to one upon four pi, sorry V is equal to W upon Q, ये पहला फार्मूला है। दूसरा फार्मूला आपका क्या है बाबू, V is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R. देखो one upon four pi epsilon naught का वैल्यू नाइन इंटू टेन की पावर नाइन होता है, आर का वैल्यू कितना होता है, आर दूरी होता है, क्यू क्या होता है, आवेश होता है। मैंने एक चीज, तीसरी चीज मैंने आपको बता दी यहाँ पे। तीसरी चीज यह है कि वैद्युत क्षेत्र तथा वैद्युत क्षेत्र तथा वैद्युत विभव में संबंध क्या होता है, बी अपान एल, इसका भी बहुत ज्यादा यूज होता है, इससे इससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं, ये आपको जानना बहुत जरूरी है। और हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड क्या है, वैद्युत विभवांतर। देखो विभवांतर क्या होता है, आपको ये याद होना चाहिए। विभवांतर में क्या बताया था मैंने, जब कोई आवेश वैद्युत क्षेत्र के अंदर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लेके जाया जाए उठा के, तो जो किया गया कार्य होता है डब्ल्यू और आवेश जो होता है क्यू, इसके अनुपात को क्या कहते हैं, वैद्युत विभवांतर कहते हैं। जब कोई आवेश वैद्युत क्षेत्र के अंदर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक उठा के लेके जाया जाए तो किया गया कार्य तथा वैद्युत क्षेत्र, किया गया कार्य तथा वैद्युत आवेश के अनुपात को क्या कहते हैं, विभवांतर कहते हैं। ये मैंने आपको पढ़ाया था। तो वी ए यानी इस, इस बिंदु का विभवांतर अगर वी ए है, ये है और इसका वी बी है, V A minus V B is equal to W A B, किया गया कार्य W A B upon Q naught होता है। इसको इस तरह से भी सकते हैं, दो बिंदुओं के विभव में जो अंतर होता है उसे विभवांतर कहते हैं। ये भी परिभाषा लिख सकते हैं। देखो मैं परिभाषा भी आपको याद कराने की कोशिश कर रहा हूं। अच्छा, एक नेक्स्ट टॉपिक आता है इसमें इलेक्ट्रॉन वोल्ट, है ना। बताओ इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बारे में। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक होता है? यह जो होता है, यह, यह जो होता है, यह ऊर्जा का सबसे छोटा मात्रक। देखो पढ़ाई ऐसा करो शिद्दत के साथ ना कि चीजें आपको तैयार हो जाए। मात्रक, यह ऊर्जा का सबसे छोटा मात्रक होता है। एक electron volt is equal to क्या होता है? 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस उन्नीस जूल होता है। तब एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट इज इक्वल, एक electron volt equal to 1.6 into ten power minus उन्नीस जूल होता है। ये ऊर्जा का सबसे छोटा मात्रक होता है इलेक्ट्रॉन, सबसे छोटू वाला मात्रक होता है। और एक electron volt equal to one, one point six into ten power minus उन्नीस जूल होता है। यह बात आपको याद रखनी होगी, याद करनी होगी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, किसी बिंदु आवेशों के निकाय के कारण विद्युत विभव। देखो इसमें क्या होता है, कई सारे बिंदु आवेश, जैसे माइनस क्यू हो, यहाँ पे क्यू वन हो ना, प्लस क्यू टू हो, यहाँ पे प्लस क्यू थ्री हो, माइनस क्यू फोर हो, इस तरह से कई सारे बिंदु आवेश हैं। और इन सभी आवेशों से ना, इन सभी आवेशों से ये कोई बिंदु P है यहाँ पे स्थित, इस बिंदु P पर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी। सबका दूरी अलग अलग है। यहाँ पे ये दूरी आर वन है, ये दूरी आर थ्री है, ये दूरी आर फोर है और ये दूरी आर टू है। ये सबकी दूरी अलग अलग है, तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या हो जाएगी, सबकी दूरी अलग, सॉरी विद्युत विभव क्या हो जाएगी। बहुत आसान होता है वैद्युत विभव का फार्मूला क्या होता है, one upon four pi epsilon naught लिखना है आपको और सबका वैल्यू लिख देना, जैसे minus Q one upon R one लिख देना, प्लस कर देना। अब देखो plus Q two upon R two लिख देना है, plus Q three upon R upon R four लिखना है, प्लस कर देना, और फिर minus Q four upon R, यहाँ पे आर थ्री होगा, आर फोर यहाँ, इस तरीके से लिख देना। और ये यहाँ पे तीन आव-, चार आवेश था तो चार ही लिखा मैंने, दस आवेश होगा तो दस लिख देना, जैसे मन करे वैसे लिख देना आप, बहुत आसान होता है। और ऐसे क्वेश्चंस कहाँ लगा, कहाँ पे यूज किए जाते हैं, ऐसे क्वेश्चंस को लगाने के लिए, मतलब ऐसे इस फार्मूले का यूज तब किया जाता है जब आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए, कोई चार आवेश किसी चतुर्भुज के चारों कोने पे रखा गया है, है ना।
इस तरह से रखा गया। इसके केंद्र ओ पे वैद्युत क्षेत्र सॉरी विद्युत विभव का मान ज्ञात कीजिए। तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको ऐसा फार्मूला लगाना पड़ता है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी निकाल के सभी का जोड़। ये मैं आपको ट्रिक बताने के साथ साथ में कंसेप्ट भी बता दे रहा हूँ कैसे पे लगाया जाता है। हालाँकि विद्युत आवेशों के निकाय के कारण वैद्युत विभव ये जरूरी है, आपको इतना याद होनी चाहिए। बात समझ में आ रही है यहाँ तक सभी को? बताओ, क्लियर है सभी को यहाँ तक? चलिए आगे चलते हैं। वैद्युत द्विध्रुव के कारण विभव, देखो कोई वैद्युत द्विध्रुव आपके सामने मानते ही है, ये आपका क्या है, कोई वैद्युत द्विध्रुव है, ठीक है, कोई वैद्युत द्विध्रुव है। यहाँ पे दो आवेश हैं, माइनस क्यू इधर है, प्लस क्यू इधर है, ठीक है। इस वैद्युत द्विध्रुव के कारण है ना, अच्छी स्थिति में, अच्छी स्थिति का मतलब लेटा के अक्ष पे लेंगे, है ना, लेटा के अक्ष पे लेंगे। अच्छी स्थिति में कोई यहाँ पे बिंदु क्या है, पी स्थित है। इस पी बिंदु पर विद्युत विभव का मान क्या होगा, पहला बात। इसी तरह से इसी से निरक्षीय स्थिति में कोई बिंदु यहाँ पे पी स्थित है, इस पी निरक्षीय स्थिति में विद्युत विभव का मान क्या, तो देखो इसे कहा जाता है अच्छी स्थिति, अच्छी स्थिति है ना, और इसे कहा जाता है निरक्षीय स्थिति, निरक्षीय। अगर इनके बीच की दूरी कितना है, ये इनके बीच की दूरी ये आपका आर है, और ये दूरी क्या है, आपको ध्यान देना, ये दूरी क्या है आपका आर है। तो फार्मूला बनता है आपका अच्छी स्थिति के अंतर्गत, अच्छी है, लिखना सभी लोग कमेंट बॉक्स में, में वैद्युत विभव का फार्मूला लिखना। अच्छी स्थिति में वैद्युत विभव का फार्मूला क्या होता है, अच्छी स्थिति में वैद्युत विभव का फार्मूला क्या होता है, बहुत आसान होता है। V is equal to one upon four pi epsilon naught P, P मतलब वैद्युत द्विध्रुव, P मतलब वैद्युत द्विध्रुव, इस इन दोनों के कारण इनके अगर इनके बीच की दूरी क्या है टू एल दूरी है, तो ये वैद्युत द्विध्रुव P अपान आर स्क्वायर होता है। P अपान क्या होता है, आर स्क्वायर होता है। इतना वोल्ट होता है, इतना वोल्ट होता है। यह आपका अच्छी स्थिति में वैद्युत विभव का मान होता है। यहीं पे इसी का फार्मूला दूसरा करें, निरक्षीय स्थिति, निरक्षीय स्थिति में विद्युत विभव, निरक्षीय स्थिति में विद्युत विभव क्या होता है, ध्यान देना, निरक्षीय स्थिति में विद्युत विभव क्या होता है, विद्युत विभव V is equal to क्या होता है, जीरो होता है, शून्य होता है, है ना, विद्युत विभव V is equal to शून्य होता है। अच्छा, कहीं किसी को इसमें डाउट नहीं ना सर, आपने एक क्लास में बताया था कि अच्छी स्थिति में ये वाला फार्मूला होता है, लेकिन जो उसमें बताया था मैंने अच्छी स्थिति में ये वाला फार्मूला, ये वैद्युत क्षेत्र के लिए बताया था, is equal to one upon four pi epsilon naught two P upon R cube वाला जो फार्मूला से कंफ्यूज मत होना, ये वैद्युत क्षेत्र, यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे मैंने क्या लिखा है ई, ई क्या होता है वैद्युत क्षेत्र, यहाँ पे हमने क्या लिखा है भी, भी क्या होता है विभव होता है। तो वैद्युत क्षेत्र का वैल्यू अच्छी स्थिति में one upon four pi epsilon naught two P upon R cube होता है। याद कर लेना, लिख लेना कमेंट बॉक्स में, काफी लोग कंफ्यूज होते हैं, और लिखोगे तो याद होगा और नहीं लिखोगे तो चीजें भूल जाया करेंगे, ठीक है। और देखो यही नहीं, और देखो अच्छी स्थिति में अगर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात करें तो होता है one upon four pi epsilon naught P upon R cube, अच्छी स्थिति में होता है। ये कब होता है? अच्छी स्थिति में होता है, ये अच्छी स्थिति में, अच्छे पे निकालना हो जाए, निकाला तब होता है, इस बात को ध्यान रखना। ये अच्छी, सॉरी, ये निरक्षी स्थिति में अच्छी स्थिति में होता है। कब? जब वैद्युत क्षेत्र को निकालते हैं तब। विभव निकालेंगे तो ये फार्मूला होता है। दोनों एक साथ लिखने का मेरा उद्देश्य क्या है सर? इसलिए ताकि आपको याद हो जाए, फार्मूला से कंफ्यूजन ना हो, कंसेप्ट से कंफ्यूजन ना हो, समस्या ना हो कहीं। प्लीज हाथ जोड़ के निवेदन है आप लोगों से कि इसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, क्योंकि लिखने से चीजें याद होती हैं। मैं लिखने से इसलिए बोलता हूं भाई मेहनत करो यार, अगर आप 92 लाओगे, 95 लाओगे तो मुझे खुशी होगी। अब बहुत सारे बच्चे ने लाया, मैं इस समय कर रहा हूं तीसरे पिछले 5 दिनों से इतना मीठा खा रहा हूं, इतना मीठा खा रहा हूं, क्या ही बताऊं, है ना। इतना सारे बच्चे ला रहे हैं मीठा, मिलने आ रहे हैं, हम क्या बताएं आप लोगों को, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। हाँ, विभव प्रवणता क्या होता है आपको पता है, दूरी के साथ साथ में विभव परिवर्तन की दर को कहा जाता है विभव प्रवणता। मतलब विभव प्रवणता इज इक्वल टू क्या होगा? विभव परिवर्तन, विभव परिवर्तन अपान दूरी में परिवर्तन, दूरी में परिवर्तन, यह आपका विभव प्रवणता के बराबर होगा। विभव परिवर्तन अपान दूरी में परिवर्तन, यह विभव प्रवणता के बराबर होगा। और इसे हम लोग लिखते हैं delta, delta V upon delta x, या आगे माइनस का चिन्ह लगा देते हैं। आगे किसका चिन्ह लगाते हैं बाबू? माइनस का चिन्ह लगाते हैं, delta V upon delta x, ये विभव प्रवणता का फार्मूला लिखते हैं। इसको लिखते हैं डेल्टा माइनस डेल्टा वी लिखते हैं, ये डेल्टा एक्स लिखते हैं, ठीक है। Delta V upon delta x विभव प्रवणता का फार्मूला हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा क्या होती है। आपको मैंने बताया था वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का फार्मूला क्या बताया था, बताओ। ये बताया था one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. जैसे दो आवेश है यहाँ पे, क्यू है, क्यू है, ये क्यू वन क्यू टू है। इस क्यू वन क्यू टू के कारण विद्युत विभव, अगर इनके बीच की दूरी कितना है, एक क्यू वन आवेश है, एक क्यू टू आवेश है, इनके बीच की दूरी आर है, तो इसके कारण विद्युत विभव का फार्मूला क्या हो जाएगा बताओ? फार्मूला हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R, ये formula one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R, ये विद्युत विभव, विद्युत स्थितिज ऊर्जा का फार्मूला हो जाएगा। इसकी स्थितिज ऊर्जा का फार्मूला, स्थितिज ऊर्जा का फार्मूला क्या होगा?
One upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R. देखो ये आवेश है, क्यू टू भी आवेश है, आर इनके मध्य की दूरी है, और one upon four pi epsilon naught का वैल्यू जानते हो कितना होता है? कमेंट बॉक्स में लिखो, लिखो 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 लिखो, कमेंट बॉक्स में लिखो, देखने से पीछे मत जाया करो ना। नेक्स्ट आता है आपके सामने कि एक समान वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य, घुमाने में किया गया कार्य मतलब ये आपका सामने ये वैद्युत द्विध्रुव है। अगर ये पहले मान लो, पहले पहले कोण ये थीटा था, थीटा वन था, और इसको घुमा दिया मैंने, घुमाने का मतलब इसको घुमा के थोड़ा सा घुमाया, घुमाया ऐसे, अब कोण मान लो थीटा वन से घुमा के थीटा टू कर, ठीक है, है ना। यानी इसको घुमाने में कुछ काम, भाई इस, इस मार्कर को तोड़ने में भी काम करना पड़ेगा, वैद्युत क्षेत्र में इस, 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 इस पेन, इस मार्कर को तोड़ने में भी काम करना पड़ेगा, इस पेन को भी तोड़ने में काम करना पड़ेगा। तो इसको घुमाने में जो किया गया कार्य होता है उसका वैल्यू क्या होता है, किया गया कार्य क्या होता है, किया गया कार्य W is equal to होता है पी। पी मतलब क्या, पी मतलब क्या, पी मतलब यह है, ध्यान देना, जो ये वैद्युत द्विध्रुव है, ये जो वैद्युत द्विध्रुव जिसको घुमाने जाते हैं ना, पी उसका विद्युत ध्रुव आघूर्ण, पी ई, ई मतलब क्या आपका, ई यहाँ पे जो वैद्युत क्षेत्र है उसकी ई की बात कर रहे हैं, पी कास थीटा वन से कास थीटा टू तक घुमा रहे हैं, कहां से कहां घुमा रहे, कास थीटा वन से कास थीटा टू तक घुमा रहे हैं, तो cos theta one minus cos theta two हो जाएगा। ये आपका क्या किया गया कार्य की बात, ठीक है, ये भी फार्मूला पूछा जाता है। अब देखो धारिता आता है, धारिता सी इज इक्वल टू क्या जानते हो आप लोग, क्यू अपान भी, ये धारिता C is equal to formula. वहीं पर कि गोली चालक के कारण धारिता पूछेगा तो क्या हो जाएगा, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट ए, यहाँ पे ए हो जाएगा, ए क्या हो जाएगा, त्रिज्या हो जाती है, त्रिज्या हो जाती है, है ना। पृथ्वी की धारिता कितनी होती है, जरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, मैंने क्लास में बताया था पृथ्वी की धारिता कितनी होती है ना, ये फोर पाई एप्सिलॉन नॉट ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलो देखो समांतर प्लेट संधारित्र के कारण धारिता, तो कोई समांतर प्लेट संधारित्र है जिनके मध्य की दूरी ए है और इनके मध्य के परावैद्युतांक रखा गया है, क्या रखा गया है, के परावैद्युतांक रखा गया है, और इनका जो क्षेत्रफल है, प्लेटों का जो क्षेत्रफल है ये है, ये क्या है, ये क्या है, प्लेटों का क्षेत्रफल, प्लेटों प्लेटों का क्षेत्रफल ये है, डी क्या है, मध्य की दूरी, दूरी, और ये क्या है, ये क्या है, परावैद्युतांक। तो इनकी संधारित की धारिता क्या हो जाएगी, सी इक्वल टू क्या हो जाएगी बताओ, के epsilon naught A upon D हो जाएगा, के epsilon naught A upon D, ये आपका क्या हो जाएगा, फार्मूला हो जाएगा। अगला चलते हैं हम लोग, यदि इनके मध्य टी मोटाई का कोई परावैद्युतांक रख दिया जाए, टी मोटाई का कोई परावैद्युतांक रख दिया जाए, तब इसका फार्मूला क्या हो जाएगा बताओ, अगर इनके मध्य टी मोटाई का कोई परावैद्युतांक रख दिया जाए तो इनका फार्मूला क्या हो जाएगा, D minus T upon T by K, इस तरह से हो जाएगा। ये टी क्या है, इस जो परावैद्युतांक हमने रखा है यहाँ पे, ये जो परावैद्युतांक रखा है, इस परावैद्युतांक की मोटाई हो जाएगी, ठीक है। इसे भी कमेंट बॉक्स में लिख दो, आता है कमेंट बॉक्स में। अच्छा, आवेशित संधारित्र की स्थिति ऊर्जा क्या होती है, देखो आपको इतना याद होना चाहिए, आवेशित संधारित्र की स्थिति ऊर्जा हाफ सी वी स्क्वायर, ये याद होना चाहिए। इसके अलावा ये जो फार्मूला है आवेशित संधारित्र की स्थिति ऊर्जा में, ये formula one upon two Q square upon C, ये भी याद होना चाहिए, है ना, ये भी याद होना चाहिए। वन अपान टू क्यू भी, ये भी याद होना चाहिए। ये तीनों फार्मूला आपको याद होना चाहिए। आवेशित संधारित्र की स्थिति ऊर्जा W is equal to U is equal to क्या, one upon two Q square upon C, एक बटे दो सी बी स्क्वायर और एक बटे क्यू बी। ये तीनों फार्मूला मैं कमेंट बॉक्स में सभी से देखना चाहता हूँ, लिख देना कमेंट बॉक्स में अगर आपको इसे याद रखना है, इसे तैयार रखना है तो, ठीक है। नेक्स्ट आप चलना देखना ऊर्जा घनत्व क्या होती है। ऊर्जा घनत्व यू इज इक्वल टू क्या होता है फार्मूला बताओ, epsilon naught K epsilon naught E square. E क्या है आपका, ई है आपका वैद्युत, सॉरी ई क्या है वैद्युत क्षेत्र, ई क्या है वैद्युत क्षेत्र है, के क्या है, के आपका परावैद्युतांक है, के परावैद्युतांक है। और एप्सिलॉन नॉट क्या होता है आपको पता है, एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू कितना होता है ये भी आपको पता है। परावैद्युतांक, अच्छा अगर मान लो कोई संधारित्र है उसकी धारिता वायु में सी नॉट है, ये क्या है निर्वात, निर्वात या फिर वायु में धारिता, और फिर उसे के परावैद्युतांक में रख दिया जाता है, ये भी बहुत जरूरत है ना, वैद्युतांक में रखने, के परावैद्युतांक में रख दिया जाता है, सी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, के एप्सिलॉन नॉट, के एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा, के एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा सी, है ना, मतलब के परावैद्युतांक में रखने पर इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, के एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। इसी तरह से अगर वैद्युत स्थिति ऊर्जा की बात करें तो इसमें दो कंडीशन था। अगर संधारित्र में वैद्युत स्थिति ऊर्जा के गुना हो जाता है कब, जब उसमें अगर बैटरी जुड़ी होती है, तो बैटरी जुड़ी होती है तो U equal to K epsilon naught U जाता है। अगर बैटरी हटा के के परावैद्युतांक रख गया तब यू अपान के हो जाएगा, यू नॉट अपान के मतलब के गुना, मतलब वन अपान के गुना हो जाएगा। कब, जब बैटरी हटा के के एप्सिलॉन नॉट रखो, और वहीं पे जब बैटरी जुड़ी हो उसमें के रखोगे तो क्या हो जाएगा, के अपान के एप्सिलॉन नॉट, मतलब के यू हो जाएगा, के गुना हो जाएगा। बैटरी हटा के रखो तो वन अपान के गुना हो जाएगा, अब बैटरी में ही परावैद्युतांक रख दिए तो के गुना हो जाएगा। ये आप सभी लोगों को याद होना चाहिए। इस तरह से आपके चैप्टर टू के सभी महत्वपूर्ण जितने फार्मूला थे कंसेप्ट के साथ में ध्यान रखना, ये इस, इस कंसेप्ट बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए, ये बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए। क्यों? क्योंकि अगर बैटरी में रखे गए, बैटरी में ही रखो चीजों को, बैटरी के साथ रखा जाए तो बैटरी के साथ रखा जाए तो U equal to K option U naught हो जाएगा। बैटरी ही में मतलब बैटरी जुड़ी हो उसी के बीच परावैद्युतांक रख दिया जाए तब की बात है के गुना हो जाएगा। बैटरी हटा के तब परावैद्युतांक रखा दिया, तब आपका क्या हो जाता है बताओ, तब क्या हो जाता है एक बार बताओ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, तब क्या हो जाता है बैटरी हटा के रखने में। हाँ ना, ये परावैद्युतांक बैटरी हटा के रखा जाए तो वन अपान के गुना, ये याद रखना इस ऊर्जा में ये थोड़ा सा टिपिकल होता है। इस तरीके से आप लोगों को ये पूरी फार्मूला और कंसेप्ट मैंने चैप्टर टू का दिखा दिया। और सभी को जाते वक्त फिर से एक बार जय मां सरस्वती। मैं सभी से बोलना चाहूंगा बिना लेट किए आप लोगों को ये शिखर बैच को जरूर ज्वाइन कर लेना चाहिए, क्योंकि चीजें बहुत तेजी से आगे निकल रही हैं, रह जाओगे पीछे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ में। सभी जय मां सरस्वती। सुबह में छह बजे क्लास लेने का आदत डालिए सभी लोग उठ के, क्योंकि मैं इंपॉर्टेंट चीजों को उसी समय। जय मां सरस्वती।